नमस्कार, IndSamachar में आप सभी का स्वागत है। आज के मुख्य खबरों के प्रायोजक हैं करियर कॉलेज। शिक्षा के क्षेत्र में पिछले 50 वर्षों से अग्रणीय रहे करियर कॉलेज, जहां पे National Assessment and Accreditation Council द्वारा संस्थान को ए प्लस ग्रेड दिया गया है। आइए इसके बारे में विस्तार से जानते हैं मिसेस सोनी टोपो से।
नमस्कार, मैं प्रोफेसर सोनी टोपो आप सबका स्वागत करती हूँ कैरियर कॉलेज ऑफ नर्सिंग में। अ, हमारे कॉलेज की जो स्थापना है 2015 में श्री विष्णु रजोरिया जी द्वारा की गई है। हमारे कॉलेज की जो अप्रूवल है Indian nursing council new Delhi से और affiliation Madhya Pradesh medical science university Jabalpur से है। हमारे यहाँ दो कोर्सेज अवेलेबल है, एक बीएससी नर्सिंग जो चार साल का कोर्स है जिसमें फिजिक्स केमिस्ट्री बायो मस्ट है, और दूसरा कोर्स है जीएनएम जिसे हम जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी कहते हैं। ये तीन साल का कोर्स है और इस कोर्स में कोई भी स्ट्रीम वाले बच्चे, चाहे वो आर्ट्स हो, कॉमर्स हो, बायो स्ट्रीम वाले ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे कॉलेज का मुख्य उद्देश्य है compassionate care through quality education, जिससे हम पूरा फोकस करते हैं कि बच्चों को एक अच्छा क्वालिटी एजुकेशन दे। कॉलेज परिसर में ही C G H S approved hundred plus bedded hospitals available है, जिसमें बच्चे हैंड्स ऑन ट्रेनिंग करते हैं, जो थियोरी में पढ़ा है उन्होंने प्रैक्टिकल हॉस्पिटल में करते हैं। इन सब फीचर्स के साथ आप सबका स्वागत है कैरियर कॉलेज ऑफ नर्सिंग में। धन्यवाद।
परिवहन मंत्री Nitingadkari ने प्रदेश में 11,400 करोड़ की 45 सड़क परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। भोपाल में छह करोड़ की सौगात। मध्य प्रदेश में 27 विधानसभा सीटों पर होने वाले आगामी उपचुनाव को महत्वपूर्ण बताते हुए भाजपा नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया ने सोमवार को कहा कि आने वाले उपचुनाव मध्य प्रदेश का भविष्य तय करेंगे। खुजनेर की माटी के लाल जो बारामुल्ला में आतंकियों से सुरक्षा बलों की मुठभेड़ में लड़ते लड़ते शहीद हो गए थे, शहीद मनीष विश्वकर्मा को मुख्यमंत्री शिवराजसिंहचौहान ने थ्री एम स्टेट हॉस्पिटल परिसर में पुष्प चक्र अर्पित कर श्रद्धांजलि दी। मुख्यमंत्री ने कहा कि शहीद परिवार को एक करोड़ की सम्मान राशि दी जाएगी। आज की मुख्य खबरों के प्रायोजक थे करियर कॉलेज। देश और दुनिया की बाकी बड़ी खबरों के लिए लॉग ऑन करें www.IndSamachar.com। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।